तो present perfect tense के कुछ विशेष नियम की चर्चा करते हैं। जैसे विशेष नियम में आता है he has washed his room he has washed his room उसने अपना कमरा साफ किया है। ठीक है ना? इस पूरा सेंटेंस हो सकता है, उसने अपना अपना कमरा साफ किया है, इसलिए उसका कमरा चमक रहा है, या इसलिए उसका कमरा साफ है, या कमरा साफ करने का काम पहले हुआ परंतु वर्तमान में, वर्तमान से इसका संबंध है। ठीक है ना? He has washed his room उसने अपना कमरा साफ किया, अर्थात वो अपना कमरा साफ किया है, काम हो चुका है, लेकिन अभी वर्तमान समय का बोध करा रहा है। इसे लग रहा है कि अभी भी उसने कमरा साफ़ किया है, इसलिए कमरा साफ़ सुथरा लग रहा है। आपको भाव से लग रहा है ना, जैसे आ, मैं पढ़ चुका हूँ, मतलब इससे लग रहा है कि मैं अभी भी पढ़ चुका हूँ, मैंने अभी भी अपना काम फिनिश किया है और इसलिए मैं अब खड़ा हो रहा हूँ, उठ रहा हूँ, या मेरी किताब खुली हुई है, इससे ये भाव स्पष्ट होता है। जैसे दूसरा दूसरा प्रकार से समझ सकते हैं, Ram has lost his pen, Ram अपना पेन खो दी, या राम ने अपना पेन खो दिया, अब इसलिए वह पेंसिल से लिख रहा है। जैसे मान लीजिए एग्जांपल, आप पेंसिल से लिख रहे हैं, कोई पूछ ले आप पेंसिल से क्यों लिख रहे हैं, कि मैं अपना पेन खो चुका हूँ, मैं मैंने अपना पेन खो दिया है। राम पेंसिल से क्यों लिख रहा है? क्योंकि राम ने अपना पेन खो दिया है। यहाँ पर अभी भी वर्तमान में तुरंत तुरंत की बात हो रही है, तुरंत ये काम फिनिश हुआ है, इसलिए इसको हम लोग present perfect tense में रखते हैं। ठीक है ना? जैसे इसको तीसरा भी समझ सकते हैं आप लोग, जैसे I have remembered my lesson, मैंने अपना पाठ याद कर लिया है, ठीक है ना, इसीलिए मैं अब खेलने जा रहा हूँ। जैसे कोई पूछ सकता है आप लोग आप कहाँ जा रहे हो, आप बताओगे ना मैंने अपना पाठ याद कर लिया, या मैं अपना पाठ याद कर चुका हूँ इसलिए मैं खेलने जा रहा हूँ। मतलब अभी भी अपना काम आपने पूरा कर लिया इसलिए आप नेक्स्ट काम करने के लिए जा रहे हो। इससे स्पष्ट होता है कि मैंने अपना काम अभी भी फिनिश किया है, ठीक है ना। ये ये होता है हमारा वर्तमान का संबंध दर्शाता है। काम तो बीते समय में हो चुका है लेकिन वर्तमान से इसका संबंध होता है, इसलिए इसको present perfect tense कहा जाता है। चलिए कुछ और नियम के द्वारा समझते हैं कि कैसे इसको प्रेजेंट टेंस में ही रखा जाता है, क्योंकि कार्य बीत चुका होता है फिर भी। जैसे अगला नियम कहता है I have eaten, मैंने खा लिया है, अब मुझे खाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, इसलिए आप चिंता ना करें, इसलिए मैं अब खाने के झंझट से मुक्त हूँ, अर्थात वर्तमान से संबंध है। उसी प्रकार से I have seen my brother, मैं I have seen my brother, क्या sorry have you seen my brother, have you seen my brother, क्या आपने मेरे भाई को देखा है। अर्थात प्रश्नकर्ता यह जानना चाहेगा कि वह कहाँ है, यह वह उसके बारे में क्या पोजीशन रखता है।
क्या तुमने मेरे भाई को देखा है? बात हो चुकी है देखा ना देखना कि, लेकिन अभी वर्तमान में उससे जानना चाहता है कि जानकारी है या नहीं है, अभी जानकारी है या नहीं है वर्तमान वर्तमान के विषय में है। उसी प्रकार से I have broken my leg, मैंने अपने टांग तोड़ ली है, टांग अभी भी टूटी हुई है, अर्थात इसका संबंध वर्तमान से है, परंतु आई ब्रोक my leg से यह स्पष्ट नहीं होता है कि अभी तक टांग टूटी हुई है या ठीक हो गई है। ये आई ब्रोक my leg होगा तो ये हमारा पास्ट इंडिफिनिट में चला जाएगा, लेकिन I have broken my legs मतलब ये हमारा present perfect tense में होगा। प्रेजेंट परफेक्ट वाले वाक्य में ये तो स्पष्ट होता है कि वाक्य की काम हो चुका है, लेकिन ये फील होता है जस्ट अभी अभी पूरा हुआ है। तो इन वाक्यों से अतः हम देख रहे हैं कि क्रिया पास्ट टाइम में संपन्न हुई है, परंतु इसका अभिप्राय या इसका प्रभाव संबंध वर्तमान समय से है। यही present perfect tense का मुख्य प्रयोग होता है। समझ रहे हैं ना इसको? चलिए कुछ और इसके नियम समझते हैं। दूसरा नियम, पहला नियम थोड़ा कंफ्यूजिंग भरा हो सकता है, बट दूसरा नियम काफ़ी इजी है। होता है ना कभी-कभी, जैसे अभी भी रह रहे हैं या अभी भी एक दूसरे को जानते हैं या अभी भी बीमार हूँ, इस प्रकार के वाक्य के लिए होता है। जैसे हमारा नियम कहता है इस टेंस का प्रयोग ऐसे कार्य व्यापार का बोध कराने के लिए भी होता है जो भूतकाल में प्रारंभ हुआ हो और वर्तमान में जारी हो। याद रहेगा ना, भूतकाल में प्रारंभ हुआ हो, वर्तमान काल में जारी हो, इस प्रकार का अर्थ देने के लिए भी हम लोग सिंस और फॉर का प्रयोग कर लेते हैं। फॉर का प्रयोग हम लोग अनिश्चित समय के लिए करते हैं और सिंस का प्रयोग हम लोग निश्चित समय के लिए करते हैं। जैसे we have lived in this house since 1990, 1990 से हम इस घर में रह रहे हैं, ये रह रहे हैं, यहाँ पर we have lived, यहाँ पर देखिए past perfect tense, present perfect tense की बात हो रही है, लेकिन रहा रही रहे का भाव हो रहा है, चूँकि अभी भी हम यहाँ पर रह रहे हैं लेकिन इस समय से रह रहे हैं। तो यहाँ पर हमने पढ़ लिया है पहले ही कि भूतकाल में घटना का वर्तमान काल से संबंध बताया जाता है। जैसे we have lived in this house since 1990, जैसे we have known each other for ten years, जहाँ पर सिंस है चूँकि 99 निश्चित समय है, यहाँ पर 10 ईयर अनिश्चित, इसलिए यहाँ पर फॉर का प्रयोग किया गया है। तो we have known each other for ten years, अभी भी एक दूसरे को जानते हैं ना, इससे स्पष्ट हो रहा है। We have known, हम जान चुके हैं या हम जानते हैं, ईच अदर एक दूसरे को, फॉर टेन ईयर्स, दस सालों से। अभी भी काम चल रहा है, अभी भी आप जानते हो, इसलिए इसको हम लोग present perfect tense में रखते हैं। उसी प्रकार से I have been ill since Monday, अभी भी बीमार हूँ ना यहाँ पर, I have been ill till Sunday, मैं मंडे से बीमार हूँ, अभी भी बीमार चल रहा हूँ, इसलिए इसको हम लोग present perfect tense में रखते हैं। समझिएगा इसको भी, चूँकि ये विशेष नियम की बात है इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग और डाउटफुल लग सकता है, बट यही वे नियम है जो अक्सर हम लोग कंपटीशन में फेस करते हैं और हम लोग सिंपल सेंटेंस को लिए बैठे रहते हैं और तब हमको एहसास होता है कि हम तो इसके बारे में जानते ही नहीं है। इसलिए गाइस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको बहुत से अननोन नियम भी जानने को मिलने वाले हैं। जैसे इसमें विशेष नोट से संबंधित है, जो कार्य व्यापार भूतकाल में शुरू हुआ हो और अभी भी जारी है उसे व्यक्त करने के लिए दो टेंस हैं। जैसे पहला है present perfect tense तथा present perfect continuous tense. ये दो प्रकार के टेंस हैं जिसके द्वारा हम लोग कार्य व्यापार भूतकाल में शुरू हुआ हो या अभी भी जारी हो उसके लिए दो प्रकार के टेंस का प्रयोग कर सकते हैं, present perfect tense या फिर present perfect continuous tense का प्रयोग कर सकते हैं। और इनका प्रयोग हम present perfect tense तथा present perfect continuous tense दोनों में कर सकते हैं, परंतु वैसे वर्ब्स जो प्रायः कॉन्टिन्यूअस टेंस में प्रयोग नहीं होते हैं उनके लिए हम present perfect tense का प्रयोग करते हैं। ठीक है ना, जो tense present perfect continuous tense में प्रयोग में नहीं आ सकते हैं उनको हम लोग present perfect tense में रखते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल से स्पष्ट है, I have lived in this town since 1968। जैसे I have been living in this town since 1968, both are correct. जैसे he has lived for two, two hours, जैसे he has been studying for two hours. इस प्रकार से आप बना सकते हो एग्जाम्पल्स को, दोनों नियम से आप बना सकते हो और उसको समझ सकते हो और समझा सकते हो। जैसे नेक्स्ट और थोड़ा देख लेते हैं इसी के विषय में। जैसे I have, जैसे हमने ऊपर के नियम लिए लेकिन कुछ और भी है जिसमें आप लोग समझ सकते हैं। जैसे I have been knowing him for ten years, इसको आप ऐसे नहीं लिख सकते हैं I have been knowing him for ten years, इसको आप ऐसे नहीं लिख सकते हो क्योंकि इसके बदले आपको लिखना पड़ेगा I have known him for ten years. ठीक है ना, I have been knowing him, क्योंकि नोइंग हमने पहले ही कहा कि I N G नहीं लगाना है नोइंग में, तो I have known him for ten years, इसलिए कि वर्ब नोन टू नो का प्रयोग सामान्यतः present continuous tense में नहीं होता है, हमने आपको पहले ही बता दिया था, इसलिए इसको हम लोग लिख सकते हैं we have known him for ten years. ठीक है ना, तो कुछ और नोट्स की, दूसरे नोट्स की बात कर लेते हैं। जैसे इस टेंस के साथ ever, never, always, occasionally, often, several times, already, yet और जस्ट, जिसे हिंदी में तुरंत कहते हैं। इन और, और बहुत सारे वर्ड हैं जैसे लेटली, लेटली मीन्स हाल ही में, रिसेंटली या हाल में, सो फॉर अब तक या जहाँ तक, अप टू नो अभी तक, अप टू द प्रेजेंट वर्तमान समय तक इत्यादि एडवर्ब्स या एडवर्बियल्स का प्रयोग करते हैं। इसमें जैसे तीसरी नोट्स की बात कर लें, इस टेंस के साथ एगो का प्रयोग नहीं होता है, ना ही अन्य भूतकालिक समय सूचक शब्दों का ही प्रयोग करते हैं। जैसे इसका भी कुछ एग्जाम्पल समझ लेते हैं। जैसे करेक्ट और इनकरेक्ट हमने अलग अलग बना दिए, इधर वाले इनकरेक्ट हैं और ये वाले करेक्ट हैं। जैसे पहला नियम है हमारा, पहला है he has come yesterday. He has come yesterday नहीं होता है, बल्कि क्या होगा, he came yesterday. He has come yesterday, वो कल आ चुका है, नहीं, ही केम यस्टरडे, वह कल आया। उसी प्रकार से I have seen, I have seen him two years ago नहीं, I saw him two years ago होता है। इस प्रकार से हम लोगों को नियम को समझना है और नियम का प्रयोग करते हुए आगे बढ़ना है। तो गाइज़ ये था present perfect tense का विशेष नियम। वीडियो कंफ्यूजिंग भरा हो सकता है आपके लिए, इसलिए वीडियो को दो तीन बार देखिएगा, सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे। चूँकि स्टैंडर्ड लेवल का है इसलिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है। So guys thanks for watching the video. जय हिंद।